Hey everyone, very warm welcome to all of you. Welcome to lifesciencepathshala. मेरा नाम है आस्था गोस्वामी और आज मैं आप लोगों को stelar system पढ़ाऊंगी जो कि pteridophytes में देखने को मिलता है, ठीक है। और साथ में कुछ यूज़फुल ट्रिक भी बताऊंगी जिससे आपको याद रखने में आसानी होगी और आप लोग आसानी से क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं क्लास को। stelar system को पढ़ने के लिए सबसे पहले आपको जानना होगा कि स्टील क्या होता है, ठीक है। तो ऐसा कुछ है नहीं, स्टील जो है वैस्कुलर सिलेंडर को ही कहा जाता है। टेरिडोफाइट में जो वैस्कुलर सिलेंडर होता है, ठीक है, उसको स्टील कहते हैं। अब स्टील में क्या क्या आता है ये देखते हैं। स्टील में जाइलम होता है, फ्लोएम होता है, पिथ होता है और पेरिसाइकल होता है, ठीक है। जाइलम, फ्लोएम, पिथ और पेरिसाइकल। अब ये पिथ जो है ये ऑप्शनल है, पिथ प्रेजेंट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, ठीक है। अगर प्रिमिटिव टाइप का स्टील है तो उसमें पिथ नहीं पाया जाएगा, लेकिन अगर एडवांस टाइप का स्टील है तो उसमें पिथ प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो स्टील में क्या क्या आ गया, जाइलम, फ्लोएम, पिथ और पेरिसाइकल, इन चारों चीज़ से मिलकर के बना है स्टील, ठीक है। तो स्मिथ जो थे वो 1982 ईस्वी में उन्होंने pteridophytes में दो तरीके के, दो डिफरेंट टाइप के स्टील्स रिकॉग्नाइज किए थे, ठीक है, जिसको उन्होंने कहा प्रोटोस्टील और सिफोनोस्टील, ठीक है। पहला प्रोटोस्टील और दूसरा सिफोनोस्टील। प्रोटो का मतलब होता है प्रिमिटिव, ठीक है, आप जानते होंगे प्रोटो का मतलब होता है प्रिमिटिव। तो नाम में क्या है, प्रोटोस्टील मतलब प्रिमिटिव टाइप का स्टील। तो जो पहला स्टील है वो प्रिमिटिव टाइप का स्टील है और दूसरा जो है एडवांस्ड है, ठीक, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं प्रोटोस्टील की, most primitive type of steel, ठीक है। प्रोटोस्टील मोस्ट प्रिमिटिव टाइप का स्टील है। दूसरा पॉइंट है all other types have been derived from it, ठीक है। तो क्योंकि ये सबसे पुराना स्टील है तो बाकी जितने भी टाइप के स्टील्स हैं वो सब इसी से प्रोटोस्टील से ही डेराइव्ड हुए हैं, ठीक है। उसके बाद पिथ एब्सेंट, क्योंकि ये सबसे पुराना टाइप का है स्टील, प्रोटोस्टील, तो इसमें पिथ एब्सेंट होता है। तब क्या हो जाएगा पिथ, इस प्रोटोस्टील में तो क्या पाया जाएगा फिर, जाइलम, फ्लोएम और पेरिसाइकल, पिथ एब्सेंट होगा, ठीक। उसके बाद found in Lycopodium, Psilotum and Selaginella, ठीक है। और भी स्पीसीज में देखने को मिलता है, लेकिन ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लांट्स हैं जिनको आपको याद रखना है। आगे मैं ट्रिक भी बताऊंगी इनका, ठीक है। तो लाइकोपोडियम में, सिलोटम में और सिलाजिनेला में प्रोटोस्टील देखने को मिलता है।
ठीक है, अब हम बात करते हैं कि प्रोटोस्टिल की टाइप क्या, क्या होती है, मतलब कितने तरीके का प्रोटोस्टिल होता है। तो जनरली चार टाइप का प्रोटोस्टिल देखने को मिलता है pteridophytes में। पहला है हैप्लोस्टिल, ठीक है, हैप्लोस्टिल, दूसरा है एक्टिनोस्टिल, और तीसरा होगा प्लैक्टोस्टिल, और चौथा होगा मिक्स्ड प्रोटोस्टिल। ठीक है, तो चार टाइप का प्रोटोस्टिल होता है, वन बाय वन हम डिस्कस करते हैं। हैप्लोस्टिल जो है इसमें क्या होता है, solid round central core of xylem surrounded by phloem and pericycle. ठीक है, जैसे कि यहाँ पे क्या बोल रहा है, solid round central core of xylem. ठीक है, सेंटर में सॉलिड कोर होगा जाइलम का, ठीक है, सेंटर में जाइलम होगा और उसको कवर करके रखेगा फ्लोएम। ठीक है, ये जाइलम है, ठीक है, और उसके बाहर क्या हो जाएगा, ये फ्लोएम हो जाएगा। ठीक, ठीक है, और फ्लोएम के बाद क्या हो जाएगा, पेरीसाइकल, पेरीसाइकल, फिर एंडोडर्मिस, फिर कॉर्टेक्स। ठीक है, तो इस तरीके का जो स्टील होता है जिसमें सेंटर में जाइलम, उसके बाहर फ्लोएम, फिर पेरीसाइकल, एंडोडर्मिस, कॉर्टेक्स, ठीक, पिथ नहीं होता। तो इस तरीके का जो स्टील होता है उसको कहते हैं हैप्लोस्टील, और ये देखने को मिलता है सिलेजिनेला में और राइनिया में। ठीक है, ये प्रिमिटिव टाइप के pteridophytes हैं, तो इनमें सिलेजिनेला में और राइनिया में हैप्लोस्टील देखने को मिलता है। आपको सिलेजिनेला याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक, उसके बाद दूसरा है एक्टिनोस्टील। एक्टिनो का मतलब होता है स्टार शेप, ठीक है, और जो प्रोटोस्टिल है, ठीक है, प्रोटोस्टिल के जितने भी चारों जो टाइप्स हैं उनका नाम जो है जाइलम को डिटरमाइन करता है। ठीक है, उनका नाम जाइलम को डिटरमाइन करता है। यह है एक्टिनोस्टिल। एक्टिनो का मतलब होता है स्टार शेप। ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जो जाइलम होगा वो स्टार शेप्ड होगा। ठीक है, with radiating arms and phloem is present in separate patches. ठीक है, मतलब जो जाइलम होगा वो स्टार शेप्ड होगा, कुछ इस तरीके का। ठीक है, और उसमें कई सारे रेडिएटिंग आर्म्स होंगे, ये सब उसके आर्म्स हैं। ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, तो स्टार जनरली फाइव आर्म्स होते हैं स्टार में, जो स्टार हम बनाते हैं। ठीक है, तो ये इसके रेडिएटिंग आर्म्स हैं। उसके अलावा फ्लोएम कहाँ होता है, फ्लोएम जो है इन दो आर्म्स के बीच में यहाँ पे प्रेजेंट होता है। ठीक है, पैचेस में जो है यहाँ पे फ्लोएम होगा, फिर यहाँ पे फ्लोएम होगा, फिर यहाँ पे फ्लोएम होगा, फिर यहाँ पे, तो इस तरीके से फ्लोएम प्रेजेंट होता है एक्टिनोस्टिल में। ठीक है, और एक्टिनोस्टिल किसमें देखने को मिलता है, लाइकोपोडियम में और साइलोटम में। लाइकोपोडियम के जो स्पीसीज है लाइकोपोडियम सेरेटम, ठीक है, लाइकोपोडियम सेरेटम में एक्टिनोस्टिल देखने को मिलती है। अच्छा, जो पहला हैप्लोस्टिल है, ठीक है, हैप्लोस्टिल आपको याद रखना है, हैप्लो, हैप्लोस्टिल जो है सिलेजिनेला में देखने को मिलता है। बाकी, बाकी जो तीनों स्टील हैं प्रोटोस्टील के, एक्टिनोस्टील और मिक्स्ड हो गया, उसके अलावा प्लेक्टोस्टील हो गया, तो ये जो बाकी तीनों जो हैं ये लाइकोपोडियम में ही देखने को मिलेंगे आपको। जैसे कि एक्टिनोस्टील आपको लाइकोपोडियम के सेरेटम स्पीसीज में देखने को मिला, बाकी जो दोनों टाइप बचे हुए हैं वो भी आपको लाइकोपोडियम में ही देखने को मिलेंगे, बस स्पीसीज डिफरेंट होगी, ठीक है। तो आपको याद रखना है हैप्लोस्टिल सिलेजिनेला में होता है और बाकी तीनों जो है वो लाइकोपोडियम के ही अलग अलग स्पीसीज में पाया जाता है, ठीक। डायग्राम देखिए, ये है हैप्लोस्टिल, सिंपल सा स्ट्रक्चर है स्टील का। ये सेंटर में जो है ये जाइलम है ब्लू कलर का, उसके बाहर जो है फ्लोएम है, ठीक है, जाइलम सराउंडेड है फ्लोएम से। ब्लैक कलर का है पेरीसाइकल, ठीक है, ब्लैक कलर का जो बना है वो पेरीसाइकल है। उसके बाहर है एंडोडर्मिस ग्रीन कलर का, एंड then ये है कॉर्टेक्स, ठीक है। तो ये सबसे सिंपल टाइप का जो स्टील है वो है हैप्लोस्टिल, और दूसरा है एक्टिनोस्टिल, ठीक है, दूसरा है एक्टिनोस्टिल जिसमें जाइलम जो है ये स्टार शेप्ड में है, ठीक है, देखिए स्टार शेप्ड जाइलम है, और इस जाइलम के दोनों आर्म्स के बीच में, इस और इन दोनों के बीच में देखिए ये जाइलम, ये फ्लोएम भरा हुआ है, यहाँ पे भी फ्लोएम है, यहाँ पे भी फ्लोएम है, ठीक है। तो ये हो गया एक्टिनोस्टिल। उसके बाहर आप जानते हैं पेरीसाइकल है, फिर एंडोडर्मिस होगा, फिर कॉर्टेक्स होगा, ठीक। अब बात करते हैं तीसरे टाइप की प्रोटोस्टिल, प्रोटोस्टिल की। तीसरा है प्लैक्टोस्टिल। अब यहाँ पे क्या है, प्लैक्टो, प्लैक्टो मीन्स यहाँ पे प्लेट से है, ठीक है। तो यहाँ पे जाइलम कैसा हो जाएगा, प्लेट्स, प्लेट्स के फॉर्म में होगा, ठीक है, क्योंकि मैंने बताया प्रोटोस्टिल में जो नाम रखा गया है चारों टाइप का वो जाइलम को डिटरमाइन करता है। तो प्लैक्टोस्टिल से क्या हो जाएगा कि जाइलम जो होगा वो प्लेट्स के फॉर्म में होगा। तो जाइलम जो है ये सेपरेट प्लेट्स के फॉर्म में है and phloem is present between these xylem plates, ठीक है। ऐसे ऐसे छोटे छोटे से प्लेट्स बने होते हैं जाइलम के, छोटे छोटे से ऐसे, और इनके बीच में ये जो जगह खाली होती है ना, जो जगह खाली होगी उसमें फ्लोएम भरा होता है। और ये भी लाइकोपोडियम की ही स्पीसीज में देखने को मिलेगा, लाइकोपोडियम क्लेवेटम में और लाइकोपोडियम वोलुबाइल में, ठीक। तो प्लेक्टोस्टिल भी लाइकोपोडियम में देखने को मिल रहा है, जो कि लाइकोपोडियम क्लेवेटम में और लाइकोपोडियम वोलुबाइल में मिल रहा है। इसका डायग्राम देखिए, ये प्लेट्स जैसा आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है ये, ठीक है, ये जाइलम है जो कि प्लेट्स के फॉर्म में प्रेजेंट है, और इनके बीच में ये पूरा जो है ऐसे छोटे छोटे से, ठीक है, ये जो वाइट कलर के दिख रहा है आपको, ये पूरा जो है फ्लोएम है, ठीक है। उसके बाहर होगा पेरीसाइकल और फिर एंडोडर्मिस एंड देन कॉर्टेक्स, और ये है लीफ ट्रेस, ठीक है। तो ये हो गया प्लेक्टोस्टिल।
लास्ट है मिक्स्ड प्रोटोस्टिल। मिक्स्ड प्रोटोस्टिल में कैसा है, मिक्स्ड, नाम में ही है मिक्स्ड, इसका मतलब जाइलम जो होगा वो मिक्स्ड होगा, मतलब वो हर जगह फैला होगा, ठीक है। Xylem present in the form of discrete units embedded in phloem, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, जाइलम जो होगा वो हर जगह एम्बेडेड होगा, डिस्क्रीट मतलब कि हर जगह फैला होगा, कहीं भी पाया जाएगा और वो फ्लोएम के अंदर धंसा हुआ रहता है, ठीक है। ये फ्लोएम है और इनके अंदर ये छोटे छोटे से जाइलम पैचेस जो है एम्बेडेड रहते हैं। और ये भी लाइकोपोडियम में पाया जाता है। लाइकोपोडियम के सेरनम, लाइकोपोडियम के सेरनम स्पीसीज में मिक्स्ड प्रोटोस्टिल देखने को मिलता है, ठीक। तो आपने देखा लास्ट के जो तीनों स्टील्स थे प्रोटोस्टिल के टाइप थे, वो जो है लाइकोपोडियम के ही डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज में पाए जा रहे थे, जबकि पहला जो हैप्लोस्टील था वो सिलाजनेला में और राइनिया में पाया जा रहा था। तो याद करने में काफ़ी आसानी है, वैसे मैं कोड भी बताऊंगी आपको। फिर ये लास्ट वाला देखिए डायग्राम, ये छोटे छोटे से पैचेस के फॉर्म में जाइलम है, ठीक है। ये जाइलम है जो कि इसके पीछे ये, ये जो छोटा छोटा सा दिख रहा है आपको, ठीक है, ये वाइट कलर से ये फ्लोएम है और उसके अंदर छोटे छोटे से पैचेस के फॉर्म में पूरे स्टील में फैले हुए हैं जाइलम, ठीक। तो ये हो गया मिक्स्ड प्रोटोस्टील, उसके बाहर है जाइलम फ्लोएम के बाहर है पेरिसाइकल, फिर है एंडोडर्मिस और फिर है कॉर्टेक्स, ठीक। तो ये हो गया प्रोटोस्टील। अब हम बात करते हैं दूसरे टाइप की जो कि है सिफोनोस्टील, ठीक है। सिफोनोस्टील जो है ये प्रोटोस्टील से ही डिराइव्ड हुआ है, ठीक, प्रोटोस्टील से ही इवॉल्व हुआ है, ठीक है। और क्योंकि ये एडवांस्ड कैरेक्टर है, एडवांस स्टील का एडवांस फॉर्म है, तो अब इसमें पिथ पाई जाएगी, ठीक है। प्रोटोस्टील में पिथ नहीं थी, लेकिन सिफोनोस्टील में पिथ प्रेजेंट है, यही अंतर है, ठीक है, प्रोटोस्टील में और सिफोनोस्टील में। प्रोटोस्टील में केवल जाइलम फ्लोएम था, यहाँ पे पिथ भी होगा जाइलम फ्लोएम के साथ, तो pith present in the centre of stele, ठीक है। सबसे अंदर पिथ होगा, फिर जाइलम, देन फ्लोएम। डिपेंड करेगा कि किस टाइप का सिफोनोस्टील है, उसके अकॉर्डिंग फ्लोएम जो है यहाँ पे फ्लोएम का अरेंजमेंट देखने को मिलेगा। तो प्रोटोस्टील विथ द पिथ और medullated protostele is called siphonostele, ठीक है। प्रोटोस्टील में अगर पिथ प्रेजेंट हो तब वो सिफोनोस्टील हो जाएगा। और सिफोनोस्टील जो है टू टाइप का होता है, एक्टोफ्लोइक एंड एम्फीफ्लोइक, ठीक है। प्रोटोस्टील जो था उसके जो टाइप्स थे उनका नाम जाइलम को डिटरमाइन कर रहा था, लेकिन सिफोनोस्टील में जो टाइप्स हैं उनका नाम फ्लोएम को डिटरमाइन करता है। यहाँ पे तो नाम में भी फ्लोइक है, एक्टो का मतलब होता है आउटसाइड, फ्लोइक का मतलब हो जाएगा फ्लोएम, ठीक है। मतलब जो फ्लोएम होगा वो जाइलम के आउटसाइड प्रेजेंट होगा, तो हो जाएगा एक्टोफ्लोइक। और एम्फीफ्लोइक में क्या होगा, एम्फी मीन्स होता है बोथ, ठीक है। तो अगर फ्लोएम जाइलम के दोनों साइड में, आउटर और इनर साइड दोनों साइड में प्रेजेंट हो, तो इस तरीके का सिफोनोस्टील कहलाएगा एम्फीफ्लोइक सिफोनोस्टील, ठीक है।
वही लिखा हुआ है यहाँ पे, एक्टो मीन्स होता है आउटसाइड, ठीक है। तो फ्लोएम जो है प्रेजेंट होगा only on outer side of the xylem, और एक्टोफ्लोइक सिफोनोस्टिल ऑस्मुंडा में देखने को मिलता है, ठीक है। फिर है एम्फीफ्लोइक सिफोनोस्टिल, जिसमें फ्लोएम जो है दोनों साइड पे प्रेजेंट होता है जाइलम के, और ये पाया जाता है मार्सिलिया में, एडिएंटम में और डिप्टेरिस में, ठीक है। आपको मार्सिलिया याद रखना है एम्फीफ्लोइक के लिए, ऑस्मुंडा याद रखना है एक्टोफ्लोइक के लिए। डायग्राम देखिए यहाँ पे, ये है एक्टोफ्लोइक सिफोनोस्टिल, फिर है एम्फीफ्लोइक सिफोनोस्टिल। सबसे सेंटर में पिथ पाया जा रहा है, फिर है जाइलम, उसके बाहर पाया जा रहा है फ्लोएम, ठीक है। उसके बाद है पेरिसाइकल, देन एंडोडर्मिस और फिर कॉर्टेक्स, ठीक है। तो ये हो गया एक्टोफ्लोइक सिफोनोस्टिल। एम्फीफ्लोइक में क्या हो जाएगा, यहाँ पे क्या होगा, जाइलम के अंदर भी फ्लोएम है और जाइलम के बाहर भी फ्लोएम है, ठीक। ये देखिए, ये ब्लू कलर का जाइलम है, ठीक है, उसके अंदर भी फ्लोएम है और उसके बाहर भी फ्लोएम है, तो ये हो जाएगा एम्फीफ्लोइक। और अगर आपसे पूछा गया कि सीक्वेंस बताइए एम्फीफ्लोइक में सीक्वेंस क्या है इन सब लेयर्स की, ठीक है, तो सबसे अंदर क्या हो जाएगा, सबसे अंदर होगा इनर एंडोडर्मिस, ठीक है, ये सबसे अंदर आप देख रहे हैं ग्रीन कलर से इनर एंडोडर्मिस होगा। उसके बाद होगा इनर पेरिसाइकल, ठीक है, इनर पेरिसाइकल। उसके बाद इनर फ्लोएम होगा, देन जाइलम, फिर आउटर फ्लोएम होगा, ठीक है, आउटर फ्लोएम, फिर आउटर पेरिसाइकल हो जाएगा, ठीक है, outer pericycle and then outer endodermis और फिर कॉर्टेक्स, ठीक है। इसका सीक्वेंस आपको याद होना चाहिए, ठीक है। क्या हो जाएगा, सबसे अंदर होगा पिथ, फिर इनर एंडोडर्मिस, इनर पेरिसाइकल, फिर इनर फ्लोएम, जाइलम, उसके बाद आउटर फ्लोएम, आउटर पेरिसाइकल, फिर आउटर एंडोडर्मिस और फिर सबसे बाहर होगा कॉर्टेक्स, ठीक है। तो सीक्वेंस याद रखिएगा एम्फीफ्लोइक का। उसके बाद सिफोनोस्टिल में कुछ मॉडिफिकेशंस हुए, ठीक है। सबसे पुराना था प्रोटोस्टिल, प्रोटोस्टिल में कुछ इवोल्यूशन हुआ जिससे सिफोनोस्टिल बना, ठीक है। अब सिफोनोस्टिल में भी कुछ मॉडिफिकेशंस हो गए, ठीक है। तो ये और एडवांस टाइप के स्टील्स हैं। तो सिफोनोस्टिल में जो मॉडिफिकेशंस हुआ तो तीन टाइप के स्टील्स देखने को मिले आफ्टर मॉडिफिकेशन इन सिफोनोस्टिल्स। पहला है सोलेनोस्टिल, दूसरा है डिक्टियोस्टिल और तीसरा है पॉलीसाइक्लिक स्टील, ठीक है। सिफोनोस्टिल में तीन डिफरेंट तरीके के मॉडिफिकेशंस देखने को मिले थे, सोलेनोस्टिल, डिक्टियोस्टिल और polycyclic stele. One by one इनको हम देखते हैं। पहला सोलेनोस्टिल है। सोलेनोस्टिल में क्या हो जाएगा, ऐसा सिफोनोस्टिल जिसमें सिंगल लीफ गैप पाया जाए, ठीक है, अगर सिफोनोस्टिल में एक सिंगल लीफ गैप पाया जा रहा है तो ऐसे सिफोनोस्टिल को हम कहेंगे सोलेनोस्टिल। और ये सोलेनोस्टिल जो है ये टू टाइप का होता है, एक्टोफ्लोइक और एम्फीफ्लोइक। ठीक है, सिफोनोस्टिल भी दो तरीके का था, एक्टोफ्लोइक और एम्फीफ्लोइक। मतलब फ्लोएम बाहर है तो एक्टोफ्लोइक और फ्लोएम अगर जाइलम के दोनों तरफ है तो एम्फीफ्लोइक। सेम डायग्राम होगा, बस अंतर इतना होगा कि यहाँ पे एक सिंगल लीफ गैप देखने को मिलेगा। ठीक है, जिसकी वजह से हम इस स्टील को कह देंगे सोलेनोस्टिल। और सोलेनोस्टिल जो है केवल कुछ फर्न्स में देखने को मिलता है, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसे क्वेश्चन नहीं बनते। ठीक है, तो हम डायग्राम देखते हैं। ये एक्टोफ्लोइक सिफोनो सोलेनोस्टिल है और ये एम्फीफ्लोइक सोलेनोस्टिल है। ठीक है, सिफोनोस्टिल के जैसा ही डायग्राम है, बस अंतर है लीफ गैप का। देखिए यहाँ पे ये जो है ये लीफ गैप है। ठीक है, बाकी ये एक्टोफ्लोइक है जिसमें क्या है, पिथ है, फिर जाइलम है और जाइलम के बाहर फ्लोएम है, फिर पेरिसाइकल एंडोडर्मिस कॉर्टेक्स। ठीक है, अंतर है केवल लीफ गैप का, एक सिंगल लीफ गैप यहाँ पे पाई जा रही है जिसकी वजह से ये एक्टोफ्लोइक तो सोलेनोस्टिल हो गया। वैसे ही एम्फीफ्लोइक में भी होगा, सब कुछ सेम होगा जैसे एम्फीफ्लोइक सिफोनोस्टिल में था, बस एक लीफ गैप पाया जा रहा है जिसकी वजह से इसको एम्फीफ्लोइक सोलेनोस्टिल कहा जा रहा है। ठीक है, इतना ही अंतर होता है। अब हम दूसरे टाइप के मॉडिफिकेशन की बात करते हैं सिफोनोस्टिल के मॉडिफाइड फॉर्म की, जो कि है dictyostele. There are a number of leaf gaps and vascular cylinder breaks up into a number of smaller units called meristyle. ठीक है, तो इसमें क्या होता है डिक्टियोस्टिल में कि बहुत सारे लीफ गैप देखने को मिलते हैं। सोलेनोस्टिल में केवल सिंगल लीफ गैप देखने को मिल रहा था आपको, ठीक है, लेकिन डिक्टियोस्टिल में एक से ज़्यादा लीफ गैप आपको देखने को मिलेंगे stelar system में। उसके अलावा जो वैस्कुलर सिलेंडर होता है, ठीक है, जाइलम फ्लोएम जो होता है वैस्कुलर सिलेंडर, वो नॉर्मली कैसा होता है, ऐसे जाइलम और फ्लोएम अरेंज होते हैं, लेकिन डिक्टियोस्टिल में क्या होगा कि ये जो वैस्कुलर सिलेंडर है ये टूट जाते हैं, छोटे छोटे पीसेस में टूट जाते हैं। ठीक है, और ये जो छोटे छोटे पीसेज है, जैसे ये टूट के अलग हो गया, फिर ये टूट के अलग हो गया, ये टूट के अलग हो गया, तो ये जो छोटे छोटे पीसेज हैं जिसमें जाइलम और फ्लोएम होते हैं, इनको कहा जाता है मेरिस्टिल। ठीक है, तो डिक्टियोस्टिल में क्या क्या होता है, पहला तो नंबर ऑफ लीफ गैप्स बढ़ जाते हैं, एक से ज़्यादा हो जाएंगे, और दूसरा क्या होगा, जो वैस्कुलर सिलेंडर होगा जाइलम फ्लोएम, वो भी टूट जाएगा और छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड हो जाएगा, जिसको मेरिस्टिल कहा जाता है। ठीक है, यही अंतर है सोलेनोस्टिल में और डिक्टियोस्टिल में। और ये पाया जाता है टेरिस में और डिप्टियो ड्रायोप्टेरिस में। ठीक है, ड्रायोप्टेरिस और टेरिस में डिक्टियोस्टिल देखने को मिलता है।
यहाँ पे देखिए ये लीफ गैप है, ठीक है, ये लीफ गैप है, इसमें बहुत सारे लीफ गैप देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो एक से ज़्यादा लीफ गैप आपको देखने को मिलेगा डिक्टियोस्टिल में। उसके बाद ये है वैस्कुलर सिलेंडर, इसे ऐसे कनेक्टेड होना चाहिए था एक दूसरे से, ठीक है। लेकिन आप देख रहे हैं ये छोटे छोटे बॉक्सेस जैसा स्ट्रक्चर बना है, ठीक है। तो ये जो छोटे छोटे से हैं वैस्कुलर सिलेंडर, इनको कहा जा रहा है मेरी स्टील, मतलब वैस्कुलर सिलेंडर जो है टूट गया, ये छोटा सा हो गया, फिर ये छोटा सा हो गया, ये छोटा सा हो गया, तो इनको मेरी स्टील कहा जाता है, ठीक है। जिसमें क्या होता है, अंदर की तरफ जाइलम होता है और उसके बाहर होता है फ्लोएम, और सेंटर में पिथ होता है, आप जानते ही हैं, एडवांस है तो इसमें पिथ होगा, तो सेंटर में पिथ होगा और फिर जाइलम फ्लोएम मेरी स्टील के फॉर्म में होंगे और एक से ज़्यादा लीफ गैप होगा, तो ऐसे स्टील को हम कहते हैं डिक्टियोस्टिल, और ये ड्राइओप्टेरिस और टेरिस में पाया जाता है, ठीक है। उसके बाहर कॉर्टेक्स है, फिर एपिडर्मिस है, ठीक। अब हम बात करते हैं लास्ट टाइप के मॉडिफिकेशन की, जो कि है पॉलीसाइक्लिक स्टील। अब पॉली से क्या हो जाएगा, पॉली का मतलब हो जाएगा बहुत सारा, ठीक है, पॉली का मतलब हो गया बहुत सारा। तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, more than one ring of vascular tissue is present, ठीक है। यहाँ पे एक से ज़्यादा वैस्कुलर टिश्यू के रिंग देखने को मिलते हैं स्टील में, and there are two concentric rings of vascular tissue are present in Pteridium equilinum, ठीक है। ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, टेरिडियम इक्विलिनम, ठीक है, जिसमें दो कॉन्सेंट्रिक रिंग वैस्कुलर टिश्यू के पाए जाते हैं, ठीक है। अलग अलग स्पीसीज में different different type, different different number में कॉन्सेंट्रिक रिंग पाए जाते हैं वैस्कुलर टिश्यू के। तो टेरिडियम जो है, टेरिडियम में दो कॉन्सेंट्रिक रिंग होते हैं वैस्कुलर टिश्यू के, ठीक है। और भी प्लांट्स हैं जिनमें आ, या तो तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, ठीक है, नंबर वेरी करता है। तो पॉलीसाइक्लिक स्टील जो है टेरिडियम इक्विलिनम में पाया जाता है, जिसमें एक से ज़्यादा वैस्कुलर टिश्यू के रिंग्स देखने को मिलते हैं। उसके अलावा पॉलीसाइक्लिक जो स्टील होता है उसको दो नाम दिए जाते हैं, वो डिपेंड करता है कि जो आउटर सिलेंडर होता है वो कैसा है। तो if in a polycyclic stele the outer cylinder is solenostelic, it is called polycyclic solenostele, ठीक है। तो जो आउटर सिलेंडर होगा, ठीक है, अगर वो सोलेनोस्टेलिक है, मतलब अगर एक सिंगल लीफ गैप देखने को मिल रहा है, बाहर का स्ट्रक्चर सोलेनोस्टील जैसा दिख रहा है, तो हम कहेंगे कि ये पॉलीसाइक्लिक सोलेनोस्टील है। वहीं अगर जो आउटर सिलेंडर है वो डिक्टियोस्टेलिक हो, मतलब कई सारे लीफ गैप पाए जा रहे हैं, ठीक है, तो हम क्या कहेंगे कि ये पॉलीसाइक्लिक डिक्टियोस्टील है, ठीक है। डायग्राम देखिए, ये सिंपल पॉलीसाइक्लिक स्टील है जिसमें दो रिंग हैं, ठीक है, ये बाहर का रिंग है, ये आप देख रहे हैं ये बाहर का रिंग है, ठीक, ये बाहर वाला रिंग है जिसमें ये मेरी स्टील के फॉर्म में ढेर सारे vascular tissues, vascular bundles present हैं, ठीक है, और ये अंदर वाला रिंग है, ठीक। और क्योंकि छोटे छोटे ये देखिए मेरी स्टील के फॉर्म में वैस्कुलर टिश्यू पाए जा रहे हैं, ये छोटे छोटे से मेरी स्टील्स हैं, तो ये आउटर रिंग हो गया और ये इनर रिंग हो गया, और बीच में ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ये है स्क्लेरेनकाइमा, ठीक है। तो ये हो गया पॉलीस्टील। अब हम देख लेते हैं दो डिफरेंट टाइप के, जो टाइप नहीं डिपेंड करता है कि किस टाइप का आउटर रिंग है उसके आधार पे दो नाम दिए गए हैं पॉलीसाइक्लिक स्टील को, पॉलीसाइक्लिक सोलेनोस्टील और पॉलीसाइक्लिक डिक्टियोस्टील। तो नॉर्मल अंदर का जो स्ट्रक्चर है वो देखिए पिथ है, फिर फ्लोएम है, देन जाइलम है, देन फ्लोएम है, ठीक है। तो इनर रिंग तो नॉर्मल है, लेकिन जो आउटर रिंग है यहाँ पे क्या हो जा रहा है, ये एक सिंगल लीफ गैप देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो बाहर वाला स्ट्रक्चर आपको सोलेनोस्टील जैसा देखने को मिल रहा है, इसीलिए इस पॉलीसाइक्लिक स्टील को कहा गया पॉलीसाइक्लिक सोलेनोस्टील। लेकिन इस स्ट्रक्चर में क्या है, यहाँ पे ये देखिए मेरी स्टील के फॉर्म में टूट गया है, जाइलम और फ्लोएम जो है ये मेरे स्टील के फॉर्म में टूट गए हैं, ठीक है। तो तीन तीन मेरे स्टील के फॉर्म में ये स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, ठीक। और यहाँ पे लीफ गैप भी देखने को मिल रहा है, ये एक लीफ गैप है, फिर दूसरा है, फिर तीसरा है, ठीक है। तो कई सारे लीफ गैप पाए जा रहे हैं। उसके अलावा जो वैस्कुलर सिस्टम है, वैस्कुलर सिलेंडर है, वो मेरी स्टील में टूट गया है, ठीक है। तो इसलिए इस तरीके का जो पॉलीस्टील है उसको कहा जा रहा है पॉलीसाइक्लिक डिक्टियोस्टील, ठीक। अब बात करते हैं हम कुछ ट्रिक की, ठीक है। कुछ कोट्स मैंने बनाए हैं, तो अगर आपको वो एग्जाम्पल याद नहीं होते तो आप कोट के थ्रू लर्न कर सकते हैं। जैसे कि पहली ट्रिक है प्रोटोस्टील के लिए। तो प्रोटोस्टील की ट्रिक ये है कि आपको याद रखना है प्लीज़ लाइक एंड शेयर, ठीक है। Please like and share, please का हो जाएगा पी, पहला अल्फ़ाबेट लीजिए पी, पी से हो जाएगा प्रोटोस्टील, ठीक। एल से हो जाएगा लाइकोपोडियम और एस से हो जाएगा Selaginella. Please like and share. तो प्रोटोस्टील में लाइकोपोडियम और सिलेजिनेला, ठीक है। तो लाइकोपोडियम और सिलेजिनेला में प्रोटोस्टील देखने को मिलता है, ठीक है। प्लीज़ लाइक एंड शेयर याद रखिएगा, पी से प्रोटोस्टील, एल से लाइकोपोडियम और एस से सिलेजिनेला। तो सिलेजिनेला और लाइकोपोडियम में प्रोटोस्टील पाया जाता है। अब बात करते हैं सिफोनोस्टील की। तो सिफोनोस्टील में दो तरीके का होता है, एक्टोफ्लोइक सिफोनोस्टील और एम्फीफ्लोइक सिफोनोस्टील। तो एक्टोफ्लोइक के लिए बात करते हैं, एक बहुत ऑसम बना है, ठीक है। जब आप लोग एक बनाते हैं तो अगर बहुत यमी बनता है तो आप कहते हैं एक बहुत ऑसम बना है, ठीक है। तो वो बात यहाँ पे याद रखिएगा, एग ई से हो जाएगा एक्टोफ्लोइक, ठीक है, ई से हो जाएगा एक्टोफ्लोइक सिफोनोस्टिल और ऑसम से क्या हो जाएगा ऑस्मुंडा। ऑस्मुंडा में जो स्टिल पाया जाता है वो होता है एक्टोफ्लोइक। तो एक बहुत ऑसम बना है, ऑसम से ऑस्मुंडा, ई से हो जाएगा एक्टोफ्लोइक सिफोनोस्टिल। ठीक, तो एक्टोफ्लोइक के लिए हो गया एक बहुत ऑसम बना है। अब बात करते हैं एम्फीफ्लोइक सिफोनोस्टिल के लिए। अम्मी मार्केट गई, ठीक है, अम्मी, अम्मी से हो जाएगा एम्फीफ्लोइक सिफोनोस्टिल और मार्केट गई का मार, मार, ठीक है, मार्सिलिया, और यहाँ पे एस छूट गया है आर के बाद, ठीक है, मार्सिलिया होगा। तो अम्मी मार्केट गई से क्या एम्फीफ्लोइक सिफोनोस्टिल मार्सिलिया, मतलब मार्सिलिया में कैसा स्टिल होता है, एम्फीफ्लोइक सिफोनोस्टिल। मैंने सिंपल सा कोड बनाया है, आप चाहें तो कुछ और भी बना सकते हैं, नहीं तो आप इसे भी याद कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद डिक्टियोस्टिल और पॉलीसाइक्लिक स्टिल के लिए कोई कोड नहीं है, बस इतना ही है कि डी से शुरू होता है डिक्टियोस्टिल, तो आप डी से डिक्टियोस्टिल और डी से ड्रायोप्टेरिस याद रख सकते हैं। ठीक है, क्योंकि ये भी डी से शुरू हो रहा है और जिसमें पाया जा रहा है वो भी डी से शुरू हो रहा है, ड्रायोप्टेरिस और इसमें टेरिस भी आ जा रहा है। ठीक है, तो टेरिस में और ड्रायोप्टेरिस में डिक्टियोस्टिल देखने को मिलता है। वहीं पॉलीसाइक्लिक पी से शुरू होता है और ये पाया जाता है टेरिडियम में, जो कि पी से शुरू होता है। ठीक है, तो पॉलीसाइक्लिक पी से शुरू हो रहा है, टेरिडियम पी से शुरू हो रहा है, तो टेरिडियम में पॉलीसाइक्लिक स्टील होगा और ड्रायोप्टेरिस डी से शुरू हो रहा है और डिक्टियोस्टिल भी डी से शुरू हो रहा है, तो ड्रायोप्टेरिस में डिक्टियोस्टिल पाया जाएगा। उसके अलावा प्रोटोस्टिल के लिए please like and share, protostele Lycopodium selaginella में पाया जाएगा। उसके अलावा एक बहुत औसम है, औसम बना है एक्टोफ्लोइक सिफोनोस्टिल ऑस्मुंडा में पाया जाएगा, औसम से ऑस्मुंडा। ठीक है, और अमी मार्केट गई एम्फीफ्लोइक सिफोनोस्टिल मार्केट मार्सिलिया। ठीक है, मार्सिलिया में एम्फीफ्लोइक सिफोनोस्टिल होगा, तो आप इसे याद कर सकते हैं। ठीक है, आप चाहे तो नया कोड भी बना सकते हैं। तो stelar system कंप्लीट हुआ। Thank you so much for watching this. ठीक है, मिलते हैं अगले क्लास में।